Hello friends, today I am going to teach you the law of contract. और आज हम पढ़ेंगे valid rules of legal offer. तो चलिए देख लेते हैं जल्दी से। इनको हम कुछ केसेस के माध्यम से समझेंगे। तो पहला लीगल रूल है an offer is made to create legal obligation. मतलब कोई भी अगर ऑफर हो तो उसमें लीगल ऑब्लिगेशन होनी चाहिए, जो कि Welfor versus Welfor case में बताया गया है। और ये मैंने केस आपको प्रीवियस वीडियो में बताया है, तो आप आई बटन देखकर यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। और जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल देता हूँ कि लीगल ऑब्लिगेशन क्या नहीं है। मान लीजिए कोई अपनी वाइफ से प्रॉमिस करता है कि वो उसे हिल स्टेशन पर लेकर जाएगा और बाद में वो नहीं ले जाता है, तो वाइफ उसमें केस नहीं कर सकती है क्योंकि वहाँ पर कोई लीगल ऑब्लिगेशन नहीं क्रिएट हो रहा है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं next. An offer must be express और इम्प्लाइड। तो एक्सप्रेस और इम्प्लाइड क्या होता है? एक्सप्रेस कोई चीज़ है जिसमें हमने क्लियरली मेंशन किया कि मान लीजिए ये पेन है, तो मैंने क्लियरली बोला कि this pen is for hundred rupees, तो ये ऑफर का एक एक्सप्रेस रूप है। इम्प्लाइड रूप क्या होगा? इम्प्लाइड रूप ये हो सकता है, जैसे मान लो कि हम लोग जो किसी ट्रांसपोर्ट में बैठते हैं और मान लीजिए मैं हम मैं किसी ऑटो पर बैठा और मैंने बोला कि आप मुझे इस जगह पर पहुंचा दीजिए, तो जब भी वो वहाँ पहुंचा देंगे तो वहाँ पे एक इम्प्लाइड ऑफर है, तो हमें उन्हें पे करना पड़ेगा। हम ऐसा नहीं कह सकते कि हमारे बीच में कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ तो हम आ, कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ तो हम आपको पे नहीं करेंगे, ठीक है। ये एक इम्प्लाइड कॉन्ट्रैक्ट हुआ। नेक्स्ट लीगल रूल क्या है? Terms of offer must be definite and clear, not vague. Vague नहीं होना चाहिए। तो कोई भी ऑफर है, क्लियर ऑफर क्या हुआ? जैसे मैंने पहले बताया आपको कि ये पेन मैं हंड्रेड रुपीज़ का बेच रहा हूँ, ठीक है, ये एक क्लियर ऑफर है। मान लीजिए कोई इस तरह का एक ऑफर दे रहा है कि आप मेरी प्रॉपर्टी रेंट पे लीजिए और ये रेंट पर तब तक रहेगी जब तक आप इसको मेंटेन और डेकोरेट रखेंगे। तो ये एक Valid Offer नहीं हुआ, ये वेग और एम्बिगुअस है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है willingness to do obtain from doing something. ठीक है, अगर हम विलिंगनेस करते हैं कुछ करने की या नहीं करने की तो ये ऑफर होता है। अब ऑफर दोनों तरीके से हो सकते हैं। एक ऑफर है कि आप सर्टेन प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं, तो ये एक हो गया। दूसरी चीज़ हो गया आप सर्टेन प्रॉपर्टी में इंटरफेयर नहीं करेंगे। तो ये दो तरीके के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। ठीक है, मुझे लग रहा है क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। अब offer must be made to obtain the assent of other, मतलब ऑफर इसलिए दिया जाता है कि हम दूसरे व्यक्ति की सहमति ले सकें। ठीक है, next, offer must be general और स्पेसिफिक। तो ऑफर या तो जनरल हो सकता है या तो स्पेसिफिक हो सकता है। तो जनरल ऑफर के लिए एक केस आया था, Carlill versus Carbolic Smoke Ball Company. तो इसमें क्या हुआ था, जो मिसेस कार्लिल थी उन्होंने एक कंपनी का ऐड देखा, कंपनी का नाम था कार्बोलिक। तो ये एक स्मोक बॉल बनाती थी कार्बोलिक कंपनी। तो उनके एडवर्टाइजमेंट में ये था कि अगर तीन हफ्ते तक लगातार आप हमारे स्मोक बॉल का यूज़ करते हैं तो आपको कोई भी इन्फ्लुएंजा नहीं होगा। तो जैसा कि उन्होंने ऑफ़र दिया था तो वो सारी कंडीशंस फुलफिल करते हुए मिस कार्लिल ने स्मोक बॉल तीन हफ्ते तक ली, लेकिन उन्हें तब भी इन्फ्लुएंजा हो गया। तो उसमें एडवर्टाइजमेंट में ये भी बात थी कि अगर इन्फ्लुएंजा हो, हो जाता है तो आप, आप जो है सौ डॉलर तक कंपनसेशन ले सकते हैं। तो उसने मतलब मिसेस कार्लिल ने कंपनसेशन मांगा और बोला कि भाई हमारा हंड्रेड, हंड्रेड पाउंड हमें दीजिए। लेकिन कंपनी ने बोला कि नहीं, वो कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ था आपसे। तो कोर्ट ने हेल्ड किया नहीं, वो एक आपका ऑफर जो था वो पब्लिक एट लार्ज था। पब्लिक एट लार्ज जो ऑफर्स होते हैं, मतलब जो जनरल ऑफर होते हैं, उसमें क्या होता है कि आप कुछ टर्म्स रखते हैं और जो भी उन कंडीशंस को फुलफिल करेगा तो फिर आपको जो आपने कहा है वो आपको फुलफिल करना पड़ेगा। तो कार्बोलिक कंपनी को वो फुलफिल करना पड़ा।
तो ये है Carlill versus Carbolic case. Next देख लेते हैं, नेक्स्ट रूल क्या है। नेक्स्ट रूल है offer must be communicated. Communication जरूरी है ऑफर में, ठीक है। तो कम्युनिकेशन किससे हो? जैसे ऑफर जिसको कम्युनिकेट किया गया है, अब मान लीजिए आपको मालूम ही नहीं है कि ऐसा कोई ऑफर था, तो फिर आपको वो चीज़ नहीं मिलेगी। इसमें एग्जाम्पल है, देख लेते हैं क्या केस है, लालमन शुक्ला वर्सेस गौरी दत्त। तो लालमन शुक्ला वर्सेस गौरी दत्त केस में क्या हुआ कि लालमन शुक्ला वर्सेस गौरी दत्त केस में इसमें जो डिफेंडेंट था उसका जो है बच्चा खो गया था, तो उसने अपने सर्वेंट को हरिद्वार भेज दिया। मतलब ये कानपुर में रहते थे जो डिफेंडेंट थे, तो उन्होंने मतलब जो सर्वेंट है वो प्लेंटिफ है, उसको उन्होंने वहाँ भेज दिया हरिद्वार। तो जब वो हरिद्वार गया हुआ था तो उन्होंने यहाँ पर एक एडवर्टाइजमेंट दे दी कि जो भी व्यक्ति मेरे बच्चे को ढूंढेगा उसे पाँच सौ एक रुपये मिलेंगे, ठीक है। बट जो सर्वेंट था उसे इस ऑफर के बारे में नहीं पता था। वो सर्वेंट उस बच्चे को हरिद्वार से कानपुर ले आया और उसने जॉब छोड़ दी कुछ दिनों बाद, और आफ्टर द सिक्स मंथ्स उसने उसे जब पता चला कि न्यूज़पेपर में उन्होंने ऐसा एडवर्टाइजमेंट दिया था, तो उन्होंने कहा कि मैंने आपके चाइल्ड को ढूंढा था, तो प्लीज़ मुझे जो रिवॉर्ड मनी है वो मुझे दीजिए। बट उन्होंने मना कर दिया। तो प्लेंटिफ कोर्ट चले गए, तो कोर्ट ने कहा कि आपको ऑफ़र के बारे में पता ही नहीं था, आपने जो भी कंडीशंस फुलफिल की वो as a master servant relation में की, तो इसलिए जो भी ऑफ़र हो वो कम्युनिकेट उसी व्यक्ति को होगा, तभी उसको एक Valid Offer माना जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। An offer is different from the invitation to offer. तो इनविटेशन टू ऑफर क्या होता है? ठीक है, इनविटेशन टू ऑफर क्या होता है समझते हैं। तो इनविटेशन टू ऑफर, इसको मैं केस से समझते हैं। केस क्या है? हार्वी वर्सेस फैसे। तो हार्वी वर्सेस फैसे केस में क्या हुआ, इसमें एक ईमेल के जरिए से एक पेन को खरीदने की बॉल हुई, बात हुई। तो और इस पेन को, इसमें दो क्वेश्चंस थे उस ईमेल में। पहला क्वेश्चंस था, क्या आप सेल करना चाहते हैं?
उस पेन को, इसका नाम था हॉल बॉल पेन, शायद हॉल बॉल पेन ही था, sorry sorry bumper hall pen, तो बम्पर हॉल पेन उसका नाम था। तो और दूसरा क्वेश्चन था, दूसरा क्वेश्चन था कि उसका लोएस्ट प्राइस क्या होगा। तो उन्होंने पहले जिसको ईमेल किया गया उन्होंने पहले क्वेश्चन का तो आंसर नहीं दिया, लेकिन दूसरे क्वेश्चन का आंसर दिया कि लोएस्ट प्राइस इज 90 पाउंड। तो उन्होंने ईमेल किया कि हम एग्री हैं और हम आपका बम्पर हॉल पेन खरीदना चाहते हैं। तो उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया। तो ये पार्टी चली गई कोर्ट। तो कोर्ट ने कहा कि उन्होंने तो रिफ्यूज़ कर दिया और उन्होंने तो लोएस्ट प्राइस बताया, उन्होंने तो कभी भी ये ऑफ़र, ये ऑफ़र आपको दिया ही नहीं कि आप मेरी, मेरे हॉल, बम्पर हॉल पेन को ख़रीदें, ठीक है। तो यही एक इसमें था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। इसमें एक और केस है, pharmaceutical society versus Boots case chemist limited. तो इसमें क्या हुआ, इसमें कुछ मेडिसिन सेल्फ्स में लगी हुई थी, तो वो एक स्टोर था, तो उसमें क्या था, सेल्फ सर्विस था। तो सेल्फ सर्विस जहाँ होती है आपको खुद ही पिक करके सामान, जैसे मॉल वगैरह में होता है, तो उन्होंने मेडिसिन पिक करी और कैश काउंटर पे रख दिया जाके और बोला कि मुझे ये बाई करनी है, बट कैश काउंटर पे उन्होंने मना कर दिया और बोला कि ये हम नहीं बेच सकते। तो वो कोर्ट चले गए और उन्होंने बोला कि ये तो ऑफ़र था, वहाँ पर जो भी सामान रखा हुआ है उस स्टोर में, तो वो एक ऑफ़र है कि हम कोई भी सामान उसमें से ख़रीद सकते हैं। कोर्ट ने कहा नहीं, ऐसा नहीं है, जब आप इस तरह के किसी शॉप में जाते हो तो वो इनविटेशन टू ऑफ़र है। इनविटेशन टू ऑफ़र क्या हुआ कि आप आए और वहाँ पर आपने वो सामान पिक किया और जब कैश काउंटर पे आप ले जाओगे तो आप ऑफ़र दे रहे हो कि मैं इसको ख़रीद रहा हूँ। तो जब तक स्टोर का जो भी आ, स्टोर के जो भी व्यक्ति हैं वो जब तक उसको हाँ नहीं बोलते हैं, एक्सेप्टेंस नहीं करते हैं, तो उनकी एक्सेप्टेंस होनी ज़रूरी है कोई भी सामान जो है लेने के लिए, ठीक है। तो कोई भी सामान खरीदनी हो वहाँ से तो उनकी एक्सेप्टेंस ज़रूरी है जहाँ से हम परचेज़ कर रहे हैं। तो दैट इज़ द थिंग. अभी आगे देख लेते हैं।
Last case, special terms and condition of the offer must be communicated. तो इसमें केस क्या है, Indian Airlines Corporation versus Madhuri Chaudhary. तो इस केस में क्या हुआ था, इस केस में हुआ था कि, अ, जो प्लेंटिफ थे वो, वो एरोप्लेन से, अ, सफ़र कर रहे थे, तभी एक एक्सीडेंट हो जाता है और टिकट में लिखा हुआ था कोई भी एक्सीडेंट हो, कोई भी डैमेज हो, जो एयरक्राफ्ट कंपनी है वो लाइबल नहीं होगी, ठीक है ना, पायलट होंगे, कोई भी एम्प्लॉय भी लाइबल नहीं होगा एयरलाइंस का। तो उन्होंने इसको कोर्ट में ले गए, तो लोअर कोर्ट ने बोला कि भाई जो भी स्पेशल टर्म्स थे वो इलीगल हैं और अनलॉफुल हैं, तो ये पब्लिक पॉलिसी के अगेंस्ट हैं। लेकिन हाई कोर्ट ने इसको रिवर्स कर दिया, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि special terms and condition of offer must be communicated. Supreme court ने कहा कि स्पेशल टर्म्स अगर कुछ हैं तो वो उनका कम्युनिकेशन होना ज़रूरी है। तो इस तरीके से आज हम ये क्लास ख़त्म करते हैं। बाकी लाइक करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए। Thank you so much.